हाय एवरीवन, आज मैं आप सबके साथ क्रिस्पी कॉर्न की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है और बहुत ही जल्दी बन जाता है। तो चलिए शुरू करते हैं।
कॉर्न बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक बाउल कॉर्न लिया है, ये स्वीट कॉर्न है और मैं यहाँ पर एक बाउल कॉर्न के लिए दो चम्मच कॉर्नफ्लोर लिया हूँ और एक चम्मच मैंने यहाँ पर चिली फ्लेक्स लिया है और आधा छोटी चम्मच यहाँ पर मैंने ब्लैक पेपर पाउडर लिया है, काली मिर्च का पाउडर और यहाँ पर एक चम्मच मैंने लाल मिर्च का पाउडर लिया है और एक चम्मच यहाँ पर जीरा पाउडर लिया है और एक चम्मच नमक लिया है। आप स्वाद अनुसार नमक ले सकते हैं। और यहाँ पर दो हरी मिर्च को मैंने काट लिया है और एक नींबू लिया है और फ्राई करने के लिए आपको तेल चाहिए। बस इतनी सारी चीज़ में आपका जो क्रिस्पी कॉर्न है वो बन के रेडी हो जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं।
यहाँ पर दो बड़ी कप पानी ले ली हूँ और उसमें ये जो सारे कॉर्न है इसको डाल के मैं अभी बॉईल कर लूँगी। बस इसको आपको पाँच मिनट तक बॉईल करना है, जैसे कि ये जो दाने हैं ये थोड़ा सा फूल जाए तो आपको पता चल जाएगा। बस पाँच मिनट में ये बॉईल हो जाएँगे। अभी हमारे कॉर्न बॉयल हो चुके हैं, ये साइज़ में थोड़े से बड़े हो चुके हैं तो ये बॉयल हो चुके हैं। इसे बॉयल होने में पाँच मिनट लगा, बस अभी इसे हम छन्नी से निकाल देंगे। ये कॉर्न हम छान चुके हैं तो अभी इसे बर्तन में निकाल लेंगे। बस इसे निकालने के बाद इसमें जो हमने कॉर्नफ्लोर लिया था दो चम्मच, वो अब इसमें हम डाल देंगे। यहाँ पर हम कॉर्न में जो मतलब कॉर्नफ्लोर है वो डाल चुके हैं तो अभी इसमें हम नमक डाल देंगे। नमक आप अपने स्वाद अनुसार डालिएगा और इसमें लाल मिर्च भी हम डाल देंगे। और बाकी के जो मसाले हैं वो हम इसे फ्राई करने के बाद इसमें ऐड करेंगे। बाद आपको इसको अच्छे से मिला देना है, आपको एकदम से अच्छे से इसे मिलाना है। जैसे ये जो पाउडर टाइप का है मतलब वो नहीं दिखना चाहिए, एकदम अच्छे से इसमें आपको कोट करना है। अगर थोड़ा सा ड्राई लगे तो आप आधा चम्मच या एक चम्मच पानी डाल सकते हैं, ज़्यादा पानी मत डालिएगा वरना ये क्रिस्पी नहीं होगा। और आपको इसको अच्छे से मिलाना है, मतलब जैसे पूरा अच्छे से ये जो मिक्सचर है इसमें मिक्स हो जाए तो आपको अच्छे से इसे कोट करना है कॉर्न को कॉर्नफ्लोर में। और जो मसाले हैं वो अभी अच्छे से कॉर्न में मिक्स हो चुके हैं। अभी हम इसको फ्राई करेंगे। फ्राई करने के लिए हम तेल को पहले गरम कर लेते हैं।
ये तेल गरम हो चुका है। तेल को आपको ज़्यादा नहीं गरम करना है, मीडियम गरम करना है, वरना वो जो कॉर्न है वो क्रिस्पी नहीं बनेंगे। और इसी मीडियम गरम तेल में ही आपको कॉर्न को डालना है और गैस का फ्लेम को आपको लो ही रखना है, मीडियम मत रखिएगा या फिर हाई मत रखिएगा, लो ही रखिएगा। और तेल को मीडियम गरम कीजिएगा। और कॉर्न डालते टाइम कुछ कॉर्न जो होते हैं वो ऊपर छिड़कते हैं, इसीलिए आप एक प्लेट अपने पास रख लीजिएगा जिससे कि आप इसके ऊपर ढक सकते हैं।
बस अभी ये जो कॉर्न है, इसे मैं डाल रही हूँ, लेकिन इसको आधा आधा करके डालना है, पूरा एक साथ सारा नहीं डालना, आधा आधा करके इसको डालना है। ये कॉर्न डाल दिया है, डालते टाइम मैं सूट नहीं कर पाई क्योंकि ये ऊपर छिटकते, इसलिए मैं प्लेट पकड़ के इसे डाल रही थी। अभी इसको आपको लो फ्लेम में मतलब पाँच मिनट तक ही फ्राई करना है। तीन मिनट हो चुका है बस, और दो मिनट के लिए आपको इसको फ्राई करना है। बीच में थोड़ा सा चला भी लीजिएगा इसको। तभी ये फ्राई हो चुके हैं तो अभी हम इन्हें अच्छे से छान कर निकाल लेते हैं। देखिएगा कैसे साउंड हो रहा है कड़कड़, ये बहुत ही ज़्यादा कड़क और बहुत ही क्रिस्पी बने हुए हैं। थोड़ा थोड़ा करके आप इसको तेल को अच्छे से निकालिएगा। अच्छे से निकालने के बाद इसको प्लेट में डाल दीजिएगा। आप चाहे तो इसे इस तरह से भी खा सकते हैं, लेकिन मैं आपको मसाले में मतलब मिलाकर बताऊंगी जो कि ज़्यादा मसालेदार होता है और ज़्यादा टेस्टी होता है, वो भी बताऊंगी, लेकिन ऐसे भी ये बहुत ज़्यादा टेस्टी होते हैं। बचा हुआ था उसे भी मैं अभी फ्राई कर रही हूँ। फिर सारे कॉर्न फ्राई हो चुके हैं, अब मैं इसे एक बाउल में निकाल दूँगी, उसके बाद सारे मसाले इसमें मिला दूँगी। अब मैं इसमें जो चिली फ्लेक्स है वो ऐड कर दूँगी और जो जीरा पाउडर है उससे भी ऐड कर दूँगी और जो हरी मिर्च मैंने यहाँ पर काट के रखे थे उससे भी ऐड कर दूँगी और उसके साथ ये जो ब्लैक पेपर का पाउडर है इसे भी मैं ऐड कर लूँगी और इसके बाद यहाँ पर नींबू को भी मैं ऐड कर लेने के बाद आपको इसको अच्छे से मिला देना है। आप चाहे तो इसे धनिया का पत्ता भी ऐड कर सकते हैं और यहाँ पर चाट मसाला भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन चाट मसाला ऐड करेंगे तो नमक थोड़ा कम ऐड कीजिएगा क्योंकि चाट मसाले में नमक बहुत ज़्यादा होता है। बस ये हमारा क्रिस्पी कॉर्न बन के रेडी हो गया है। आप इसे ऐसे गरम गरम सर्व कर सकते हैं या फिर ठंडा करके भी सर्व कर सकते हैं। खाने में ये बहुत टेस्टी होता है, बहुत ही ज़्यादा ये क्रिस्पी होता है। आप सबको आज का मेरा ये क्रिस्पी कॉर्न का रेसिपी अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो please like, share and subscribe my channel. Thank you.